नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसी चमत्कारी तीन चीजों के सेवन की विधि के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, यदि आप इन तीन चीजों का सेवन हमारे द्वारा बताई गई विधि से करेंगे तो दोस्तों, जो इंसान चल नहीं सकता था ना, वो भी दौड़ने लगेगा। वात रोग और मांसपेशियों का दर्द बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा। आपने इसको दिन में सिर्फ एक बार लेना है और लेने से ही वात रोग, ज्वाइंट पेन, हड्डियों की कमजोरी या शरीर का किसी भी प्रकार का दर्द छूमंतर की तरह गायब हो जाएगा। दोस्तों, 10 दिन में आपके शरीर की बंद नसें साफ हो जाएंगी। मोटापा, जोड़ों में दर्द, ब्लड प्रेशर जैसी हर बीमारी का इलाज है ये नुस्खा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस चमत्कारी नुस्खे के बारे में आपको बता रहे हैं, उस नुस्खे की जो सबसे पहली मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों kali mirch. दोस्तों, kali mirch कई तरह के औषधीय गुणों से भरपूर है, जिसमें कई रोगों को दूर करने की एक क्षमता है। दोस्तों, साथ ही कई रोगों के इलाज में यह मदद भी करती है। दोस्तों, इसमें मुख्य रूप से diuretic, anti inflammatory, digestive, memory booster और पेन रिलीवर गुण मौजूद होते हैं। ये सभी गुण बहुत तरह की बीमारियों के इलाज में एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। दोस्तों, kali mirch आपके पाचन को मजबूत करने का काम करती है, क्योंकि kali mirch में पाए जाने वाला पाइपरिन अग्नाशय यानी पेट के पाचन एंजाइमों को उत्तेजित कर पाचन क्षमता को बढ़ाने का काम करता है। और दोस्तों, जब आपका पाचन प्रॉपर रूप से वर्क करेगा, आपका पाचन मजबूत होगा, तो आपको पेट का कोई भी रोग नहीं होगा, पेट में गैस, कब्ज और एसिडिटी की समस्या नहीं होगी। और ये पेट के रोग ही आपके शरीर की 300 बीमारियों का कारण बनते हैं। और हमारे शरीर की बीमारियां कहीं ना कहीं उनका जुड़ाव पेट से होता है। पहले वो छोटी सी बीमारी बनेगी, उसके बाद धीरे धीरे बड़ी होती चली जाएंगी। सर्दी खांसी से भी राहत दिलाती है kali mirch. दोस्तों, kali mirch में पाइपरिन नामक कंपाउंड होता है जो सर्दी खांसी की समस्या से आपको तुरंत छुटकारा दिलाता है। साथ ही गले में खराश की समस्या का भी ये एक चमत्कारिक समाधान है। आपकी छाती में जमा कफ को बाहर निकालता है। वजन को कम करने में भी आप kali mirch के सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, cholesterol को कंट्रोल करने के लिए, दोस्तों यदि आप cholesterol को बढ़ने नहीं देना चाहते और वैसे भी यदि आपका बैड cholesterol बढ़ेगा तो इससे आपको दिल की बीमारियों का जोखिम रहता है, यानी कि आपको heart blockage और heart attack का डर बना रहता है। दोस्तों, kali mirch इसमें आपके लिए बहुत चमत्कारी है, क्योंकि kali mirch में पाइपरिन होता है जो cholesterol के बढ़ने को रोक सकता है। डायबिटीज के लिए भी कारगर है kali mirch. दोस्तों, यदि आपको डायबिटीज है तब आपको kali mirch का सेवन करना बहुत अधिक फायदेमंद है, क्योंकि kali mirch में एंटी हाइपरग्लाइसेमिक एजेंट होते हैं जो रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को कम करते हैं। इससे आपको डायबिटीज के इलाज में मदद मिलती है। जोड़ों का दर्द या गठिया का दर्द या आपको किसी भी प्रकार का दर्द है, तब भी दोस्तों आप kali mirch का सेवन करना चाहिए, क्योंकि जोड़ों में, घुटनों में या शरीर में दर्द बहुत बार क्या होता है कि सूजन के कारण भी होता है। और दोस्तों kali mirch में एंटी इन्फ्लेमेटरी पाइपरिन और एंटी अर्थराइटिस प्रभाव पाया जाता है, जिससे कारण ये आपके दर्द को दूर करने का काम करती है, सूजन को कम करने का काम करती है। दोस्तों kali mirch आपकी त्वचा के लिए भी बहुत कारगर दवा है। यदि आप kali mirch का सेवन करते हैं तो इससे आपके चेहरे पर नया ग्लो आता है। आपकी उम्र बढ़ने की जो चेहरे पर झुर्रियां आती है ना, उम्र बढ़ने की निशानी होती है, वो आपसे दूर बन रहता है। आपके दिमाग को तेज करने का काम करती है। फ्री रेडिकल से आपके शरीर को बचाने का काम करती है, क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट बहुत प्रभावी रूप से वर्क करते हैं, इसके अंदर जो होते हैं। और जो दूसरी इसमें दोस्तों मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों बादाम। और दोस्तों बादाम के फायदे कौन नहीं जानता, बादाम भी हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक चमत्कारी है। चाहे हड्डियों की कमजोरी को दूर करना हो या vaat pitta cough को बैलेंस करना हो या हमारे शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाना हो, हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना हो, दोस्तों इन सब बीमारियों में जो बादाम है वो बहुत कारगर दवा की तरह काम करते हैं। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करेंगे, पेट की चर्बी को पिघलाएंगे, बंद नसों को साफ करेंगे। और तीसरी इसमें मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों अखरोट। और दोस्तों अखरोट के फायदे कौन नहीं जानता, अखरोट हमारे शरीर के लिए वरदान की तरह काम करते हैं। यदि अखरोट का सेवन आप हर रोज करेंगे तो इससे आपका दिमाग तेज होगा, हड्डियां मजबूत होंगी और आपका शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा, आपके शरीर की इम्यून पावर बढ़ जाएगी। तो दोस्तों ये तो हो गई तीन चीजें जिनका आपने सेवन करना है। तो आइए अब आपको बताते हैं कि आपने इन तीन चीजों का सेवन करना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है, जो kali mirch है उसका सेवन आपने करना है, चाहे आप दूध के साथ उसका सेवन कर सकते हैं या गुड़ के साथ कर सकते हैं या फिर पानी में घोल कर कर सकते हैं। जैसे अगर आपने पानी में घोलनी है तो एक चुटकी kali mirch का पाउडर लें और उसको पानी में घोल लें, आप इस तरह से उसको सेवन कर सकते हैं। और यदि आप पानी के साथ इसका सेवन करेंगे तब आपने इसका सेवन सुबह खाली पेट करना है। दूध के साथ यदि आप इसका सेवन करेंगे kali mirch का, तब आपने इसको रात को सोते समय सेवन करना है, दूध के साथ उबाल कर या उबले हुए दूध में डालकर। दोस्तों यदि आप गुड़ के साथ इसका सेवन करेंगे तो दिन में किसी भी समय इसका सेवन कर सकते हैं खाना खाने के बाद। ये तो हो गया kali mirch का सेवन। अब बात आती है बादाम और अखरोट की। दोस्तों आपने चार बादाम और एक अखरोट की गिरी का सेवन हर रोज सुबह खाली पेट करना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो आपके शरीर की सभी बंद नसें साफ हो जाएंगी, वात रोग आपसे दूर हो जाएंगे, ज्वाइंट पेन और हड्डियों की कमजोरी का आपको कभी सामना नहीं करना पड़ेगा। इतना चमत्कारी और कारगर नुस्खा है। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।